मैं हूँ लोकेश और आज के वीडियो के अंदर मैं लेके हैं हूँ आप लोगों के लिए Milton की तरफ से कुछ new launch casseroles जिसके अंदर एक आपको मिल जाता stainless steel का casseroles जिसके अंदर outer में भी आपको steel मिलती है साथ साथ inner में भी आपको steel मिलती है और एक आपको मिल जाता बाहर प्लाश्टिक और अंदर steel वाला casserole मतलब inner steel वाले casserole जो सबसे पहले हम शुरुबात करते हैं Milton के इस pearl casserole के साथ में Milton के इन casserole की quality आपको काफी अच्छी मिलने वाली है because इनके अंदर काफी थिक insulation मिलता है इसकी वज़े से जो भी आप खाना इसके अंदर रखते हैं वह काफी लंबे टाइम तक गरम रहने वाला होता है total company ने चार colors में इस casserole को launch किया है at a time जो है एक color मेरे पास में यहाँ पे रखा हुआ इसकी shape बहुत प्यारी है सबसे पहले मैं इसकी lid को मैं आपको दिखाता हूँ कुछ इस तरह के कि आपको एक lid मिलती है इस casserole की और उसके बाद में यह जो casserole है आप देख सकते है विद लिड़ पूरा complete करने के बाद में कुछ इस type की casserole की looking आपको यहाँ पर मिलने वाली है handle के उपर पूरा पूरा complete आप देख सकते है पूरा golden जो है यहाँ पर आपको handle मिलता है ठीक है और दोनों layers की बीच में बाहर वाली plastic की layer और अंदर stainless steel की layer की बीच में काफी थिक insulation होने की वज़े से खाना काफी लंबे टाइम तक गरम रहने वाला है साथ यह जो आपकी lid है जो ढकर है उसके अंदर भी काफी थिक insulation है तो overall एक बहुत ही super product है और उसके साथ साथ यहाँ पर नहीं बता दूँ यह वाला जो color रखा हुआ इसके अलावा यहाँ पर तीन color options आपको और मिलते हैं दो color मेरे पास पर रखे हुए हैं यहाँ पर एक color और आपने देखा दूसरा color आपको जो है कुछ इस त्रहेंके हैं यह वाला VN 500 مतलब 1500 Va Elijah play और तीसरा color जो है अपको याँ है आनला मिल जाता है यहांपर यह वाला केशल जो है हजार के सिटी एयां पर आपको मिल जाता हैं तो तीन법 Professional थे पहूल आपको वाला है चारों में से कोई भी कलर आप अपनी मन पसंद के अंदर जूस कर सकते हैं बहुत ही सूपर इन के क्वालेटी रहने वाली है बात करते हैं केसरों की एक्चॉल साइज कितना है जैसे कि यह पचीस सो अमेल का कैसरों यहाँ पर रखा हुआ है इसकी जो एक्चॉल केपेसिटी कंप्री ने मेंशन कर रखी 2.1 लीटर मतलब यह जो है आपका पचीस सो अमेल बॉक्स पर मेंशन है यहाँ पर आप देख सकत है वह आपको 1.27 लीटर ही मिलने वाली है साथ इसाथ यह वाला जो आपका 1000 अमेल का जो कैसरों है इसकी जो है एक्चॉल केपेसिटी वह आपको 860 अमेल मतलब 860 अमेल ही मिलने वाली है ठीक है तो आप अपने हिसाब से इन्हों को चूज कर लीजेगा थोड़े से कट साइ 200 ml वाला कैसरों है इसकी जो MRP है वह है 675 साथ इसाथ जो सबसे बड़ा साइस है इसकी जो MRP कंप्री ने मेंशन कर रखी वह है 975 मतलब 975 रुपे और इन सभी कैसरों पर आपको कम से कम 20-25 परसेंट तक का लैस मिल जाएगा जो लिंक मैं आपको दे रहा हूं वहां से आप आपको कुछ भी अक्ष्टा पे नहीं करना होता है और बहुत ही जबरदस रेट पर वहां से आप उरिजिनल प्रोड़क्ट जो है परचेस कर सकते हैं तो एक बाल लिंक को जरूर चेक कर लिजेगा ठीक है यह तीन कैसरों जो है मैंने डिफ्रेंट डिफ्रेंट साइज के म आपको यहां पर मिल जाता है आज की डेट के अंदर इस चील की बहुत ही जबरदस्ट डिमांड है इस कैसरों में आपको आउटर के अंदर भी इस चील मिल जाता है जो मोडल नेम में आपको बता है मिल्टन स्फेर 2500 ml ठीक है यहां पर इसके बॉक्स को उपन करते हैं जैसे इस ट्रइप का यह जो कैस रोले आपके सामने आता है यह देख सकते है कुछिछ इस ट्रीप का जो है शेप आपको मिल्ता है पर тебя बहुत यं प्यारा सा शेप कंपने ने दिया है यहां और आपको उपर के तरह जो है हैंडल देखना को मिलेंगा कुछ इस तरीफ के अ़ौ कि इजीली इस कैसरोल को आप open कर सकें close कर सकें यहाँ पर दौनों साइड के अंदर आपको इस तरीके के lock मिलते हैं जिनके अंदर जो है उपर वाला जो आपकी जो लिड है वो बहुत अच्छी तरी से fix हो जाती है उसके बाद में अंदर के तरफ आप देख सकते हैं पूरा का कंप्लेन नहीं आने वाली काफी लंबे टाइम तक मैं ऐसा तो नहीं क्योंगा बहुत ही जबड़बस्त क्वालेटी की इस्टि लेकिन हाँ ठीक ठाक वाली इस्टिल यहाँ पर आपको कंपनी देती है लेकिन इंसुलेशन बहुत अच्छा मिल रहा है काफी थिक इंसुले इस्टिल कैसरोल उसके उपर मैंने एक वीडियो बनाई थी अगर उसे भी आप पर्चेस करना चाहें तो उसका लिंक में आपको डिस्क्रिशन में दे दूँगा उसे भी आप एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा यहाँ पर यहाँ वाला कैसरोल भी आपके कुछ इसी तरह सिर्फ और शेप चेंज है यहाँ पर इंसुलेशन भी आपको गेलेक्सिया की तरह भी काफी अच्छा मिलने वाला है ठीक है एक तरीके से एक दम नॉमिनेल रेट के अंदर एक बहुत अच्छा कैसरोल हो सकता है स्टेनलेस स्टील का यहाँ पर भी आपको डिफरेंड जिरो जिरो इसकी जो एक्च्छल कैफेसिटी कंपरी ने मेंशन कर रखी है वो है गाईज 2.33 ml मतलब 2.33 ml साथी साथ इसकी जो प्रिंट रेट कंपरी ने मेंशन कर रखी है वो है 1500 मतलब 1500 रुपे और एराउंड 20% के आसपास यहाँ पर भी इस कैसरोल पर आपको लेस मिल कैसरोल की तरफ भी आप बेलकूल जा सकते हैं अगर हम इन दोनों कैसरोल की बात करें तो इंसुलेशन आपको इन सभी कैसरोल के अंदर इक्वल ही मिलता है। सिर्फ और सिर्फ शेप का फरक होता है। ठीच है और थोड़ा सा कैसीती का फरक होता है किसी में कट साईज करता हूं साथ से तो ओनलेन जिनके कफी अच्छे रिव्यों है उन सभी का लिंक पर्चेस लिंक बहुत ही अच्छे